नमस्कार दर्शको आपकी साथ मैं हूँ विवेक शेर्मा और आप देखरें उतर बंगालेवं सिक्किम का 24-7 टेलिविशन निउस चैनल एसके लाइब कोरोना की जंग जीत कर घर लोटे दो स्वस्त कर्मी जलपाई गुडी जला स्वस्त वेभाग की और से ब्रहस्त वतिवार को दो कोरोना विजयताओ को फुलो का गुल दस्ता दे कर उनका स्वागत किया गया बताया जाता है कि ये दोनों स्वस्त कर्मी कोरोना मरेसु के एलाज के दोरान कोरोना वारस की चपेट में आये थे। दोनों का रपोर्ट्स नेगटिव आने के बाद उन्हें कोवेड एस्पिताल से छुट्टी दे दी गई। ब्रियस्पतिवार को ये दोनों जलपाई गु करना जोई हाते तो खुबी वालो लाग्छे किन्तु ब्यापट्टा उच्चे जहूं ताज कोती के आकांतो है चिलां तकन बुस्ती बाई निकी वाई आमार रोकता धरा पोल्लों किन्तु जहूं शुनला मामी कभी पोजिटिव तकन मानुसी खुब आते टेंशन छिलों क करना मी अनिकुलों को मौर्बेदिटी एकर एकर टेंशन अच्छे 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 तो हैपाइपोधर्थादिजिम इंपे अड्रेनार फांच्छे निक्तु भाई यही पेच्छे किन्तु हैस्पाताने जाखुन सभास्षात अच्छे छिला तो हंदेकन कारो अजय कोनो अशुविदा हुचे ना, कोनो रोको अशुविदा नै तकन एक्टो साहोष जाए जाए जाएचे आरोकां तेके बेरोय से भालु ही नागछे तब आखाएएग में पाड़ेशीग जाएजा अभूस्ता देखादु छे जा मनें होचे, अमला एक्ति मिना चार बर्षे लोग जोन तार्जा जानला पहन्दों कुड़े राख्चे एटा एक्टार कुप दुख जो नगवे पड़ की कोड़ भो मी तुके तो शावाय भाय भाय पाय पाच तारी पतुम दिये हो इस सायर फोन कोरे अमारका जानालो जे पोजिटिव नाचायली पतुमे को भीया पराचे नां जे तो हाई ब्लाट सुगार आछे तार परे लखने भेतोरे गीए आरे पाणिवास्टिक मानसुप लोके देखे नीजे बराकाश आहो शोलो एबं विशेश परे होचे भेतोरे जे शुन्दर एरेजिबेंटा शेतां ते नाचायली अब शाओ जोली एचे वी सिस्यु देखते हैं जेती दहार जोली पासे प्रिनिकुल शेखे अटमेडिक लेका शाओ जोली जोली तो था भाय पावेनने बुजव छरावेनना जेता एबं पारी पासिक जावस्ता जे शरकारी जेसास्त विदिया जेशेटाय मेने चोली भुजव छरावेनना जेशेशकोने जारा अक्राम तोह है तादेर परीबादूपोर पासे थागुए। अमादे ले टुबस्लोसिस सेक्षान हे, जुजन स्टाफ अपना जानें, जे तारा एफेक्टिट हुए छिलें, करोना पॉजिटिव एश्चिलो, एसिम्टमाटिक, तो ताला सुस्थवे बाडी गाछें, तो अम्दिरपापेन थेके ता देके सामगजना जाहा हुलो, ता ज्युक्ति भरी खेंगे अच्छिन, जे पर अमदे शुबेज शुबेच शेया हुए, अधिस्वागे फक्षान के शुबते के शुबते हुए, जे रोज रोज प्लीशे अधिन्स्टेशने भूंकी दिछी एपरे मने कास्तरां ने पोड़ते हाँ, जे भूएक्टिकित क लदाग के गलवन घाटी में भारत और चीन के बीच हुई हिनसक जड़प में भारत ने अपने 20 जवान खोय जिसको लेकर वधान मारकेट के सभी दुकानों की लाइट्स बंद कर इवं मुम्बत्ती जलाकर शहीद जवानों को स्रधान जली दी गई इस दौरान पूरे विधान मारकेट के लगबग 1200 दुकाने है जिन्होंने अपने दुकान की लाइट्स बंद कर इवं मुम्बत्ती जलाकर जवानों को भावपुर्ण श्रधान जली दी कूजबिहर में तीन और लोग पाय गये कूजबिहर में क्यरोना संकरमतों की संख्या बर्ती ज़ारी है गुरवार को जला प्रसाशन के तरफ से जानकारी दी गई कि नय तीन लोग पाय गये है संक्रमित में से दो तूफान गंज के हैं और दोनों महाराष्टर से गूज भीहर आये थे संक्रमित एक विक्ति दिन हाटा करहने वाला है सुवस्त वेभाग की तरफ से ये भी जानकारी दी गई है कि 367 लोगों की रपोर्ट्स नेगटिव आई है तीन लोगों के संक्रमित मिलने से जिले में कुल संक्रमित की संक्या 280 हो गई है एक्टिव केसेज 64 है और 228 लोग स्वस्त जुके है परश्रमंगाल में COVID-19 के कारण 12 और लोगों की मौते मरतकों की संक्या 518 पहुची पश्यमंगाल में ब्रियसवतिवार को COVID-19 के कारण 12 और मौते हुई जिसमें राज्यों में मरतगों की संक्या 518 हो गई है राज्य सरकार के स्वस्त विभाग द्वारा जारी एक बुलेटिन में अज्यानकारी दी गई मेंडिकल बुलेटिन में का गया कि सभी 12 मरिजों की मौत अन्य बिमारियों के कारण हुई जिन्हें कोरोना वारस का भी संक्रमन था बुदवार से 435 लोगों में कोविड-19 का संक्रमन होने का बता चला है जिसके साथ ही राज्य में कोरोना वारस की कुल मामलों की संक्या 12,735 पहुँच चुकी है बेमारी से ठीक होने के बाद कम से कम 460 डोगियों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है जिससे ठीक होने वाले वेक्तियों की दरों में बढ़ उत्री आई है एवं कुल संक्या 7,000 पहुँच चुकी है बुलेटिन में कहा गया है कि राज्य में ठीक होने वालों की दर 54.97 फीजदी है देश में हर दिन बढ़ रहा है कुरोना वारस का नया रेकॉर्ड एक दिन में सामने आई 12,881 नय मामले स्वस्त होने की दर 52.95 फीजदी का बढ़ा सुधार देश में जैसे जैसे जाच में तीजी आ रही है कुरोना मामलों की संक्या में बढ़ उत्री हो रही है बीते 24 गंटे में 12,881 नय मामले सामने आई और 334 लोग की मौते होई है इस तरह अब तक 3,666,946 लोग इस बैमारी की चपेट में आ चुके है जबकी 12,237 लोगों की जान जा चुकी है हलाकि कुरोना की चपेट में आई लोगों के स्वस्थ होने की दरों में भी सुधार आई है अब यहां दर 52,95 फीजदी हो गई है बुदवार को यहां दर 52,80 फीजदी था देश में अब तक 1,94,325 लोग पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके है पिछले 24 गंडे के दौरान 7,390 लोग इस बिमारी से चंगे होकर अपने घरों आपस पहुँचे देश में इस समय एक लाख 6,34 सक्रिया मामले है देश में अभी मरने वालों की दर 3,33 फीजदी है चीन के वरोद में प्रदर्शन का दौर लगातार है जारी कालिया गंज में लोगों ने निकाली रैली चीनी और रष्टपती शी जिंग्पिंग के पुतले भी फोके भारतिय सैनो की शहादत पर चीन के खलाफ गुसा कम नहीं हो रहा है कालिया गंज में चीन के दोखेबाजी के वरोद में एक प्रतिवाद रैली निकाली गई और चीनी और राष्टपती शी जिंग्पिंग का पुतला फुका गया रैली कालिया गंज शहर के माँ बारा काली मंदिल से शुरू होकर शहर की विभन्नम मार्गों की परिक्रम करते हुए शुकांत मोड में पहुँची यहां पर कालिया गंज सिमांत चेतना मंज के नित्रतों में लोगों ने चीनी राष्टपती शी जिंग्पिंग का पुतला फुका आप सभी को एक बार फ़र से बता दे की चीन के खिलाव भारत में खासा आक्रोश बढ़ता जा रहा है अपनी करतुतों से बाज नहीं आने वाले चीन ने सोवार देर रात को सीमा परतायनात भारतिया जवानों पर हमला कर दिया जिसमें 20 जवान शहीद हो गए इसके बाद से ही पुरे देश में प्रदर्शन का दौर लगा था रजारी है अंट को सभी लेंगे ब्रेक की बाद कburg दस्वी और बारवी के बच्चों के लिए सुन्हेर मौका। दस्वी के बच्चों के लिए हैै प्रामेडिकल कोर्स और बारवी के लिए है मेडिकल कोर्स। कि पाहतीजिव वह बैंक सुधsti के साथ relation डिक्री दिप्लोमा है उवलग्ट सभी स्ट्रिंग के बच्चों के लिए खुली है करने का सोच रहे हैं तो आपके लिए सुनहेरा मौका लाए है टपवेर के सिलेबल सित्पुरे नौट पंगॉल की दिस्रिब्यूटर नारायमी पार्टी से इसके सोचे नहीं स्क्रीन में दिये गए नंबर में संपर कीजिए और विस रिज जानकारी वीजिए घर बैठे पैसे कमाए आज ही फ्री मेंबर सिप लीजिए अपनी सपनों को पूरा कीजिए मुश्किल की इस घरी में आपका साथ ही सिर्फ टपवेर के लिए एसके लाइब ही बेस्ट आप्शन है एसके लाइब का इस छेतर में 24 गंटा टेलिवीजिन एंड्रोइड एप और वेजसाइट पर प्रशारन होता है सोशल मीडिया पर भी हम उपलब्द है हमारी भीवर्शिप नो लाग से अधीक है सिक्कीम हैथवे और एनेक्स्टी डिजिटल पर राजलिंग और कालिंपोंग में दोनों हैथवे और सिसी एन सेटप बॉक्स पर क्लामपूर से लेके माइना गुड़ी हैथवे पर सीटी क और आसपास नक्सल बाड़ी से पानी टेंकी तक एनेक्स्टी डिजिटल में तो सोचिए नहीं कॉल करें सेवेन नाइन जीरो एट डबल फाइव फोर थी जीरो एट ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागते बढ़ते एक खाबरों की तरफ भारतियस सेना ने अगरी पर तैनाती बढ़ाई सिमावर्थी गाओं को खाली कराया गया तीसरी बैठक में भी नहीं बनी बात लदा के गलवन घाटी में सोंवा राचीनी सेनकों की दोके बाजी का मोतोर जवाब देने के बाद अब भारतियस सेना इस मोर्चे पर कोई कसर छोड़ने को तयार नहीं सेना ने चीन से लगी सभी सीमाओं के अगरिम मोर्चे पर तैनाती बढ़ा दी है कई सीमावर्थी गाओं को भी खाली कराया जा रहा है इस बीच मौझूदा हालात सामान्य करने के लिए सेना कमांडर स्तर पर हुई बाचीत में गुरवार को सेना ने फर्स पष्ट कर दिय गया है कि गलवान घाटी में पहले कि स्तिती बहाल करने के लवा इसका चीन के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है वहीं गलवन घाटी पर दावा ठोकने के चालबाजी पर लगी चीन की सेना के रूख के लगातार तीसरे दिन भी बाच्छीत का कोई हल नहीं निकला अलकि बैठक के नतीजों को लेकर दोनों पक्षों की और से कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है। बैठक के नतीजों की और से कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। बैठक के नतीजों की और से कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। भारत नेपाल सीमा विवाद चरम पर पहुँचा। विवादेत नक्से वाले बिल को नेपाल के राश्वपती ने दी मनजूरी भारत के तीन शेत्र अपने में दिखाए। नेपाल के राश्वपती विद्या देवी भंडारी ने बिरसव दिवार को देश के ने राजनेतिक नक्से को बदलने वाले समीदान शंशोदन विदायक पर हस्ताक्षर कर दिये। जिसमें रननेतिक महतवाले तीन भारतिय शेत्रों को शामल किया गया है। नेपाल ने पिछले माईने देश का शंशोदन राजनेतिक और प्रसाशनिक नक्षा जारी किया था। नेपाली संसद के निचले सदन के बाद आज उच्च सदन ने भी समीदान शंशोदन विदायक को सर्व सम्मत्ती से स्विकृती प्रदान की है। कॉंगरेस के बीच करीवी मुकाबला होगा। और देखते हैं एसके लाइव आपका समय आपकी खबर धन्यवाद। कर देखते हैं एसके स्विकृती अफिकृत प्रुट्स